प्रधान मंत्री नरेन मोदी अपनी दो दिन की गुजरात यातरा पर है। लगबग छहजार करोड रुप्या ना विकास ना परियोजाना सिलान्ध्यास ना कामों आजे यहां मोकों मढ़ें। आप परियोज नाओ अब अधा प्रकल्पों किसानों ना भाग्य ने काय में एक मजबुदी आपना राच है। वहीं इस मौके पर पियम मोधी ने कहा कि हमारी पीडी ने दुनिया की सबसे उची मूर्ती देखी है। आने वाली पीडिया सरदार पटेल की परतिमा को देखेंगी लेकिन जुकेंगी नहीं बलकि उनका सिर उचा रहेगा। आपनी पेडिये दुनियानी सवती उची परतिमा स्टेची आफ यूनिटी। सरदार साहिम ने साच अर्थमा खुम उंचाई वाली सद्धा अपने वेक्ता करीशे। अने आवनारी पेडियो पाण जरे सरदार साहिम ने मुर्ती जुए ने तेरे मनू माथू नहीं नमें, ये मनू माथू उंचू जोड़ू से। इसके साथ ही पियम मोदी ने गोविंद गुरुजी को याद किया और कहा कि गोविंद गुरुजी का पूरा जीवन भारत की आजादी और आदिवासी समुदाय की सेवा में बीता। अने पोते एक बलिदानियों ना प्रतीक बने गाया। मने खुशी छे का हमारी सरकारे गया वर्षों मा गोविंद गुरुजी नी स्पृति मां मानगर धाम जी मद्यप्रदेश, राज्यस्तान और गुजरातना आदिवासी पत्ताना केंदर बाचे। अने एक बहुता अउसर तरीक अपने ने मनावी है से। दरसल पीम मोदी अपने दो दिवसिये दोरे के दोरान करीब 16 प्रोजेक्ट का उद्घाटन और लोकार पड़ करेंगी। जिसमें से 8 प्रोजेक्ट की उद्घाटन और लोकार पड़ प्यम मोदी ने बनास काठा से किया। और इन सभी प्रोजेक्ट से महसाणा, एमदाबाद, बनास काठा, साबर गाठा, महिसागर, गाधी नगर और पाटन जिलोक को फायदा मिलेगा।